आज मैं आप सभी के लिए समर की स्पेशल ड्रिंक की रेसिपी लेकर के आई हूँ, जिसे पीने से हमारे पेट को ठंड मिलती है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। झटपट बनने के साथ साथ सुपर टेस्टी भी होता है और सुपर हेल्दी भी होता है। तो चलिए इस आसान सी रेसिपी को बनाते हैं। इसके लिए सबसे पहले तरबूज लेंगे। यहाँ मैंने तरबूज दो किलो लिया है। दो किलो का हाफ मैं काट करके निकाल दूँगी, हाफ इस्तेमाल करूँगी। और हाँ फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी अगर आप सभी को पसंद आती तो लाइक, शेयर एंड subscribe करना ना भूलें एंड साथ ही साथ प्रेस द बेल आइकन, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। इस तरह से मैंने हाफ पार्ट्स काट करके अलग कर लिए और हाफ पार्ट्स को ऐसे क्यूब्स में कट कर लेंगे। इसमें ग्रीन वाले पार्ट्स को अलग कर देंगे, सिर्फ रेड वाले पार्ट्स को ही कट करना है। तरबूज को काटने में ज़रा सी भी दिक्कत नहीं होती है। अगर आप इस तरह से काटेंगे ना तो बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी, आसानी से कट जाता है तरबूज। और भी कई सारे तरीके होते हैं काटने के। इस तरह से सारे तरबूज को कट कर लेंगे। और इधर देखिए तरबूज को मैंने रफली चॉप कर लिया है। अब मिक्सर का जार लेंगे, मिक्सर जार में तरबूज को डाल देंगे। वैसे तरबूज खाने से बहुत सारे फ़ायदे मिलते हैं, जैसे अस्थमा जैसी बीमारी नहीं होती है, वेट लॉस में मदद मिलता है, हमारी बॉडी हाइड्रेट रहती है और भी काफ़ी सारे फ़ायदे होते हैं। इसके साथ ही पुदीना डाल देंगे वन बाउल के करीब, एक नींबू के रस को इसमें निचोड़ लेंगे पूरा। इसके साथ ही साथ वन टेबल स्पून चीनी डाल देंगे। चीनी से इसमें ना थोड़ा खट्टा मीठा टेस्ट आएगा। अब इसमें थोड़ा सा ब्लैक पेपर डाल देंगे, ब्लैक सॉल्ट। ब्लैक सॉल्ट से इसका टेस्ट काफ़ी इन्हेंस होता है, तो प्लीज़ इसमें ब्लैक सॉल्ट डालना मत भूलिएगा, काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। अब इसमें ढक्कन लगा करके इसको ग्राइंड कर लेंगे। और इधर देखिए इसका एक फ़ाइन पेस्ट तैयार हो गया है। ये देखिए इसमें दो ग्लास के करीब Juice निकलेगा। अब इसको स्ट्रेनर की हेल्प से इसके सारे पल्प को छान लेंगे। जितना Juice होगा वो निकल जाएगा और पल्प एक साइड हो जाएगा। इस तरह से इसको छान लेना है। आप चाहे तो इसे बिना छाने भी पी सकते हैं, काफ़ी हेल्दी होता है, फाइबर भी जाता है बॉडी में। और इधर देखिए मैंने इस तरह से इसको छान लिया है। इससे देखिए 500 सौ एम एल टोटल Juice निकला है वन के जी वाटरमेलन से। तो चलिए अब इसको सर्व करते हैं। यहाँ मैं चिया सीड्स को 20 मिनट पहले सोक करके रख दी थी, तो दो टेबल स्पून चिया सीड्स इसमें ग्लास में डालेंगे, चार से पाँच आइस क्यूब्स डालेंगे। Watermelon juice, आइस क्यूब आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, आपको जितना ठंडा पसंद हो उतना आप ठंडा इसे पी सकते हैं। अब इसमें एक छोटू सा वाटरमेलन स्लाइस लगाएंगे, जिससे देखने में काफ़ी अच्छा लगेगा, और पुदीने के पत्ते से गार्निश कर लेंगे।
तो है ना कमाल की रेसिपी, फटाफट बनने के साथ साथ सुपर टेस्टी और सुपर हेल्दी, जो हमारे बॉडी को हाइड्रेट रखेगी। तो क्यों ना इस कमाल की रेसिपी को आप सभी ज़रूर से ट्राई करें और ट्राई करने के बाद मेरे साथ इसका फीडबैक ज़रूर शेयर करना आप सभी। वैसे इस ड्रिंक को Mocktail, Mojito काफ़ी नामों से जाना जाता है। वैसे आप सभी इसे किस नाम से जानते हैं? गर्मी के टाइम पे जब कुछ भी समझ में ना आए तो आप Watermelon Juice आसानी से बना सकते हैं और गेस्ट को बना करके पिला भी सकते हैं, जो आपके गेस्ट को काफ़ी पसंद आने वाला है। तो देर किस बात की, जाइए बनाइए और टेस्ट करिए आप सभी इसको। आई होप आज की वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल हो। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।